हाई फ्रेंड्स ललिता किचन में आपका हर्दिक स्वागत है आज हम बनाएंगे पालक की स्वादिष्ट पुडियां जिसके लिए हमने लगभग आदा किलो के लगभग हमने अच्छे से डंखल को अलग किया वा पालक है वो हम लेंगे हरा पालक घर में दी पालक मिले तो व भाज़ार सी भी ले सकते हैं देखिए हमने घर में को गया वाद पालक अपने घर पर लिया है अभी देखिए हमने अब इसको गोल करके आटे में इस पालक को अची दरे से मेस कर लिया है ये देखिए किस प्रकार से सोफ्ट थोड़ा सा आटे को मटाय टिलेंगे ताकि थोड़ा सा तेल हम लगा लेंगे इसके चारों हमने इसमें अपनी स्वादान उसार लाल मिर्स पाउडर नमक थोड़ी से जवाइन और थोड़ी सी हिंग पाउडर मिलाई है अब देखिए जिदि आपको ज्यादा पालक हरी ज्यादा हरी पूडियां चाहिए तो आप रोल चाहिए बै mua реal करेंगे कि देखिए अमारा अटा बोर्ची अच्छा में वाफे देखिए हम गोल पूड़ी इससे त्यार करेंगे अच्छी तरह एकसे से फैला लेंगे पूडियों को ज्यादा नए तो मोटा रखेंगे और नए पतला बनाएंगे फिलेखिए इतनी इसी प्रकार हमने दस से बारा पुडियां वो तियार कर ली है और इधर हम दूसरी कड़ाई में तेल को गरम करने के लिए चढ़ाएंगे इस देखिए हमने जो तेल बोईल चढ़ाया तक इस पर वो अच्छी तरह से जो तयार हो चुका है सर्फेस प्याच चुका है अब इस देखिए हमने दो तिन पुडिया इसमें डाल दिया अच्छे से बॉल होने दीजिए उपर से चिकने के बाद हम इसे नीचे से पर्ट देंगे और गेस का फिले में मेडियम रखेंगे कड़ाई में उतनी पुडिया डालें जो आसानी से नितला दस के जिए लाजबा पुडियां बनकर के तयार होने वाली है किसी फुली फुली टेस्टी पुडियां तयार होगी यह देखिए अच्छे से हम सेकेंगे इसे इसमें हमें रोड़ा सा जोएन भी यह देखिए पुडियां हमारे अच्छे से तयार हो सकी है यह देखिए पुली भी पालक अच्छी से प्रकार से में इसे नज़रा रहा है अच्छी से सिकाई करेंगे थोड़ सी गोल्डन ब्राउं हमें तक ताकि पुडियां में तेस्ट उतना ही अच्छा आएगा यह दिखिए लगबग हमारी पुडियां है वो तयार हो चुकी है पुडियों को अच्छी प्रकार से तेल के बीच में डालें ताकि पुडियां अच्छे से फूलें लाजवा वो टेस्टी पुडियां बनकर के त्यार होने वाली है प्लीज आप जरूर घर पे ट्राइ करें इस रेसिपी को और ज़्यदी इस चैनल पे नए हैं तो करपया चैनल को सब्सक्राइब परें लाइक करें सेर करें और इस रेसिपी को जरूर अपने घर पे ट्राइकरें यह देखिए अच्छे से पुडियां त्यार बनकर के वैस्च कर त्यार हो गई है यह देखिए हमारी पुडियां अच्छे से बनकर के त्यार होगी है देखिए गरम है पुडियां काफी और देखिए तिनी सोफ्ट और लाजबा पुडिया बनकर के त्यार होई है यह देखिए यह देखिए पालक हमारा अच्छे से मिक्सो हो चुका है थोड़ा सा मिटा सोड़ा भी डाल दीजीगा ताकि यह अच्छे से फूल सकें यह देखिए काफी लाजबा पूरिया बन करके तयार हुई है इसे आप सब्जी के साथ चटनी के साथ या लालमी पाउडर के साथ या सोस के साथ सर्वे कर सकती हैं और अपने घर पर जरूर भी ट्राइए करें पूरिया देखिए काफी लाजबा पूरिया हैं यह देखिए कर पर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें सेर करें थेंक